इस वक्त की बड़ी खबर छपरा से निकलकर सामने आ रही है, जहां सारण लोकसभा सीट पर हुए चुनाव के बीच मतदान के बाद हुई हिंसा के बाद अब सारण एसपी के ऊपर गाज गिरी है। सारण एसपी का तबादला हो गया। हालांकि इस घटना के बाद से ही इलाके में चर्चा तेज हो गई थी कि सारण के जो एसपी हैं उनकी विफलता का ठिकरा फोड़ा जाएगा उनके ऊपर और उनका तबादला हो सकता है। और इस बीच बड़ी खबर पुलिस मुख्यालय से निकलकर सामने आई, जहां से कि सारण के जो एसपी हैं उनका तबादला कर दिया गया है और उनके जगह पर जो मुजफ्फरपुर में रेल एसपी थे उनको सारण भेजा गया है। पूरे मामले की जांच और वर्तमान जो हालात है उस पर नियंत्रण पाने के लिए आपको बता दें कि सारण में लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण के बीच सारण में वोटिंग हो रही थी। वोटिंग के दौरान राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार और बीजेपी के जो समर्थक थे उनके बीच वोटिंग के बीच जो है वो झड़प की खबरें निकलकर सामने आई थी। उसके बाद वोटिंग समाप्त होने के बाद इलाके में स्थिति तनावपूर्ण रही। उसके ठीक अगले दिन सारण के छपरा में भिखारी चौक के पास दो लोगों के बीच जो जातीय जो जो राजनीतिक दल के जो समर्थक थे, दो जातियों के जो समर्थक थे, उनके बीच आपसी जो वर्चस्व है उसे लेकर खूब बवाल हुआ। सारण में हालात बेकाबू हो गए और वहां पर एक व्यक्ति की मौत हो गई। राष्ट्रीय जनता दल और राजद के समर्थक जो था जिसकी मृत्यु हुई है बताया गया, बाद में दावे किए गए। हालांकि इस बीच बीजेपी और बीजेपी के सांसद राजीव प्रताप रूडी के समर्थकों के ऊपर भी मुकदमे हुए। राजीव प्रताप रूडी और रोहिणी आचार्य के ऊपर भी मुकदमे हुए हैं। सारण सीट से लालू प्रसाद यादव की बेटी चुनाव के मैदान में थी। तमाम लोगों ने सवाल उठाया कि आखिर सारण में रोहिणी आचार्य अपनी मां राबड़ी देवी को जो सुरक्षा दिया गया उस सुरक्षा कर उन सुरक्षा कर्मियों के साथ कैसे चुनाव के दिन घूम रही थी, वोटिंग के दिन घूम रही थी। इस बीच एसआईटी की टीम पटना पहुंची और उन्होंने जांच शुरू कर दिया और जांच में राबड़ी देवी की सुरक्षा में तैनात दो सुरक्षा कर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। पहले उन्हें दोषी माना गया, लेकिन सारण के अंदर जो घटना घटी इसमें सारण के एसपी को जिम्मेवार माना गया है। इलेक्शन कमीशन ने यह बड़ी कार्रवाई की है। इलेक्शन कमीशन के आदेश के बाद बिहार पुलिस मुख्यालय की तरफ से यह निर्देश जारी हुआ और सारण के जो एसपी हैं उनका तबादला किया गया। आपको बता दें कि सारण में जो हालात पनपे थे उसमें स्थानीय थाना का पहले ही जो पुलिस पदाधिकारी थे उनके ऊपर गाज गिर चुकी है और अब वहां के जो एसपी हैं उनके ऊपर गाज गिरी है। आपको बता दें कि सारण के जो एसपी थे गौरव मंगला, उनके ऊपर ये गाज गिरी है, उनका तबादला कर दिया गया और अब कुमार आशीष को सारण का जो है नया एसपी बनाकर भेजा गया है, जिन्हें इस पूरे मामले पर नियंत्रण करने के साथ साथ जांच की अहम जिम्मेवारी होगी। आपको बता दें कि आरोप लगा था कि एसपी इस पूरे मामले में अगर ठोस कदम पहले उन्होंने उठाया होता, वोटिंग के ठीक बाद हालात जिस तरीके से बेकाबू हुए थे, पुलिस अगर वहां पर पहले से ही तैयारी की होती तो शायद वो नौबत नहीं आती। जो हालात सारण के अंदर अगले 48 घंटे तक बना रहा, इसके जिम्मेवार जो पुलिस पदाधिकारी है उनके ऊपर सख्त कार्रवाई हो। और इसी कड़ी में सारण के जो एसपी हैं, सबसे पहले उनके ऊपर गाज गिरा और अब उनका तबादला हो गया। अब नए एसपी को जो जिम्मेवारी मिली है वो इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं वो भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल सारण एसपी का तबादला सारण मामले में पहली बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.